हेलो फ्रेंड्स, Trisha's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे prawns koliwada। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होता है और इसे बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने लिए हैं आधा किलो प्रॉन्स। इसको बीच से कट करके अच्छे से वॉश कर लिया है। थोड़े मीडियम साइज़ के प्रॉन्स लेने हैं। इसमें हम डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और आधे नींबू का जूस। इसे मिक्स कर देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम साइड में रख देंगे। अब हमें इसके मैरिनेशन के लिए एक पेस्ट तैयार करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 7 से 8 कली लहसुन, थोड़ा सा अदरक, 2 हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया। इसको हम मिक्सी जार में डालेंगे और इसमें बहुत ही थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसका फाइन प्यूरे तैयार करना है। इस प्यूरे को हम प्रॉन्स में ऐड करेंगे तो एक चम्मच भर के हमें इसमें ऐड कर देना है। साथ ही डालनी है 1 चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून आमचूर पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और ऐड किया है, जो स्पाइसी वाला रेड चिली पाउडर है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे half teaspoon black pepper powder. इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छा चटपटा सा बनकर तैयार होगा ये। थोड़ा सा हमने यहाँ पर फूड कलर ऐड किया है, ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। यहाँ पर हम ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून बेसन और 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर और इसे भी इसमें मिक्स कर लेंगे। हमने प्रॉन्स को सभी मसाले के साथ अच्छे से कोट कर लिया है। इसे 10 से 15 मिनट साइड में रख देंगे। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में तेल ऑलरेडी गरम कर लिया है। इसमें एक एक करके हमें प्रॉन्स को डाल देना है। तो यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है, बहुत हाई नहीं रखना है, अदरवाइज़ हमारे जो प्रॉन्स है वो सॉगी हो जाएंगे। तो इस तरीके से हमें इसमें एक एक करके प्रॉन्स को ऐड करते जाना है और 2 से 3 मिनट तक हमें इसे दोनों तरफ से अच्छे से कुक कर लेना है। इसे ज़्यादा टाइम के लिए कुक नहीं करना है, ये ओवर कुक हो जाएंगे। 2 से 3 मिनट में प्रॉन्स हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉन्स बनकर तैयार है। हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सभी प्रॉन्स को बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमारा prawns koliwada बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी और चटपटा बना है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो रेसिपी को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.